तो अब हम आ गए हैं अपने the most important chapter exemption पर, और यहाँ सबसे पहले आता है सेक्शन नंबर 11, जिसमें बताया जाता है कि देखिए गवर्नमेंट को एग्जम्पशन नोटिफिकेशन इश्यू करके किसी भी गुड्स या सर्विसेज को एग्जेम्प्ट करने की पावर है, और इसी सेक्शन से पावर उठाकर गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन नंबर 12/2017 इश्यू करा है, जिसमें ढेर सारी एग्जम्पशंस की लिस्ट दी हुई है। सेक्शन 11 का कंटेंट कुछ ऐसे है कि यहाँ पर गवर्नमेंट को पावर है कि वो कंडीशनल और अनकंडीशनल कैसी भी एग्जम्पशन नोटिफिकेशन इश्यू कर सकते हैं, जिसे फर्दर होली एग्जेम्प्ट या पार्टली एग्जेम्प्ट की बात भी करी जा सकती है। जहाँ तक सवाल है कि जो एग्जम्पशन नोटिफिकेशन होती है वो कौन सी डेट से इफेक्टिव होगी, तो नॉर्मली इसमें ये बताया जाता है कि देखिए या तो एग्जम्पशन नोटिफिकेशन में कोई डेट मेंशन करके दे रखी होगी कि this notification will be effective from this date. अगर ऐसा नहीं दे रखा है तो सेकंड चॉइस पर जिस दिन नोटिफिकेशन इशू हो गई है उस वाली डेट को कंसिडर कर लिया जाता है। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। जहाँ तक सवाल है सप्लीमेंट्री एग्जम्पशन नोटिफिकेशन का, कभी-कभी क्या होता है कि मेन नोटिफिकेशन में उसके स्कोप को लेकर या उसकी एप्लीकेबिलिटी को लेकर कुछ डाउट्स आ जाते हैं कि पाइप तो एग्जेम्प्ट हो गई but what about pipe fitting, तो इसके लिए गवर्नमेंट क्लैरिफिकेशंस इशू करती है। तो उस क्लैरिफिकेशन को ऐसे माना जाता है जैसे कि वो मेन नोटिफिकेशन का ही पार्ट है। तो इस प्रकार के जो सप्लीमेंट्री नोटिफिकेशंस होती हैं उनको रेट्रोस्पेक्टिवली यूज़ किया जाता है और वो मेन नोटिफिकेशन जिस दिन से इफेक्टिव हुई है उसी दिन से इफेक्टिव मानी जाती हैं, सब्जेक्ट टू द कंडीशन कि आपकी सप्लीमेंट्री नोटिफिकेशन मेन नोटिफिकेशन के एक साल के भीतर भीतर आ गई हो। अगर एक साल के बाद में आती तो सप्लीमेंट्री नोटिफिकेशन को प्रोस्पेक्टिवली अप्लाई करवाया जाएगा। अब यहाँ से देखते हुए हमारे पास में लिस्ट आ गई है नोटिफिकेशन नंबर 12/2017 की। हमने सारे डिस्कशन को तमाम प्रकार की जो सैकड़ों की संख्या में एग्जम्पशंस हैं इनको 14 कैटेगरी में डिवाइड किया है। दान धर्म एक, शिक्षा स्वास्थ्य, खेल सरकार, किसान मनोरंजन, फिर आता है GPRS, goods transportation, passenger transportation, renting, social activities, और फिर आता है BIB, banking, insurance and business related. तो सबसे पहले जब हम दान और धर्म की बात करते हैं तो चैरिटेबल एंड रिलीजियस, तो सबसे पहले बात आती है चैरिटेबल ट्रस्ट को लेकर। तो चैरिटेबल ट्रस्ट जो कि रिकॉग्नाइज्ड है इनकम टैक्स के अंदर, अगर वो चार तरह की चैरिटेबल एक्टिविटी करता है तो उसको यहाँ से एग्जेम्प्ट कर दिया जाता है। चार तरह की चैरिटेबल एक्टिविटीज़ इस तरह से हैं: केयर एंड काउंसलिंग ऑफ जो गए काम से, यानी कि जो, अ, नियर टू डेथ हैं और इस अवस्था में लोग ना पहुँचें, उनके लिए कुछ अवेयरनेस प्रोग्राम्स लेकर आना।
किसी धर्म को, स्पिरिचुअलिटी को, योगा को बढ़ावा देना, एडवांसमेंट देना, दूसरा। तीसरा हो गया एजुकेशन और स्किल्स पे काम करना, किनका मतलब जो अनाथ बच्चे हैं, पैंसठ साल से ऊपर के ग्रामीण बुजुर्ग हैं, कैदी हैं या चोट खाए हुए व्यक्ति हैं, शब्बो तुम कहाँ चली गई <laughs> उस टाइप के, ठीक है। और चौथा पॉइंट आता है इसमें <clears throat> बचाओ बचाओ अभियान चलते हैं, यमुना बचाओ, मुझे बचाओ, <laughs> जंगल बचाओ, पेड़ बचाओ। तो ये आपके चार तरह की चैरिटेबल एक्टिविटीज़ यहाँ पर आती हैं। अगला पॉइंट आता है renting of religious place and conduct of religious ceremony. ये दो हिस्सों में है। पहला है रेंटिंग ऑफ रिलीजियस प्लेस। तो जब किसी रिलीजियस प्लेस को हम किराए पर देते हैं तो वहाँ पर एग्जम्पशन की बात करके चल रहे हैं, और एग्जम्पशन उसमें कुछ इस तरह से रहती है कि लाइक अगर आपका जो कमरा है, जैसे गुरुद्वारे में कमरा किराए पर दिया जा रहा है तो उसका ट्रिपल नाइन तक का है तो एग्जम्प्ट रहेगा, उसके ऊपर है तो फिर फुल टैक्सेबल होगा। आर या पार की जंग होगी हर जगह, ठीक है जी, यहाँ ध्यान रखिएगा। ये ऐसा नहीं करेगा कि एक्सेस एक्सेस टैक्सेबल होगा, नहीं, आर या पार, या तो पूरा एग्जम्प्ट होगा या पूरा टैक्सेबल होगा। तो ट्रिपल नाइन तक है तो एग्जम्प्ट हो जाएगा, बाकी टैक्सेबल हो जाएगा। उसके बाद में अगर मान लीजिए कोई हॉल है तो four time nine per day के हिसाब से है तो एग्जम्प्ट, अदरवाइज टैक्सेबल। और कोई दुकान वगैरह है तो four time nine per month, दुकानें मंथली दी जाती हैं रेंट पे, तो एग्जम्प्ट है, अदरवाइज वो टैक्सेबल कर दिया जाएगा। जयकारा शेरावाली का, बोल सच्चे दरबार की जय। रिलीजियस सेरेमनी कंडक्ट करी जाती है, माता रानी का जगराता है, प्रवचन है, तो वहाँ पर जो भी फीस आती है उस पर भी जीएसटी नहीं लगाया जाता है। फिर आगे बढ़े, रिलीजियस जर्नी की हमने बात करी, कैलाश मानसरोवर की यात्रा हो या फिर हज यात्रा हो, तो इसमें जो रिलीजियस बॉडीज़ हैं बेसिकली, ये मतलब जो इस रिलीजियस जर्नी को ऑपरेट करती हैं, ऑर्गेनाइज करती हैं, कैलाश मानसरोवर यात्रा को करती है कुमाऊं मंडल विकास निगम लिमिटेड, और हज यात्रा को हज कमेटी, जो कि सेंट्रल और स्टेट दोनों लेवल पर होती है, तो इनके द्वारा दी जाने वाली सर्विसेज को जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। उसके बाद आगे आते हैं न्यूज़। न्यूज़ की बात करते हैं तो न्यूज़ में बताया जाता है कि जब एक किसी हम चैनल को या फिर न्यूज़पेपर वाले को जो जर्नलिस्ट होते हैं वो न्यूज़ अपनी दे रहे हैं, तो जर्नलिस्ट अगर एम्प्लॉय है फिर तो वो सप्लाई नहीं है, जीएसटी की बात ही नहीं होगी। अगर वो एक सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन है तो फिर उसकी सर्विस पर जीएसटी नहीं है, और पीटीआई यूएनआई जो सर्विसेज आगे अपने डेटाबेस से देते हैं उस पर भी जीएसटी की बात नहीं करी जाती है। फिर आता है यहाँ पर लाइब्रेरी, लेंडिंग ऑफ बुक्स की बात कर रहे हैं। पब्लिक लाइब्रेरी से बुक्स वगैरह की लेंडिंग जो की जा रही है उस पर बाबू मेरे अपना जीएसटी नहीं आता है। व्हाट अबाउट पब्लिक की बजाय लाइक प्राइवेट लाइब्रेरी, प्राइवेट मतलब जैसे स्कूल की लाइब्रेरी, तो स्कूल की लाइब्रेरी से बुक्स वगैरह जो किराए पर दी जाएंगी उस पर भी अपना जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। लेकिन ये बात सेपरेट हेडिंग के अंदर लिखी हुई है, एजुकेशन वाली हेडिंग में जाकर।
एजुकेशनल इंस्टीट्यूट की हम लोग बात करते हैं जहाँ पर स्कूल आ जाता है, इंस्टीट्यूशंस आ जाते हैं, अपने कॉलेजेस आ जाते हैं। तो अगर हम आउटपुट साइड में बात करें तो services provided by the educational institute to the student, faculty और स्टाफ, हर हाल में उसे एग्जेम्प्ट कर दिया जाता है। दूसरा, जो नए बच्चे एडमिशन लेने वाले हैं या जो बच्चे यहाँ से निकल गए हैं, आने वाले और जो चले गए, एक्स और नए, दोनों को दी जाने वाली सर्विस पर भी जीएसटी नहीं लगाया जाता है। जहाँ तक सवाल है इनवर्ड साइड का, तो जो टीसीएस की सर्विस है, ट्रांसपोर्टेशन की, केटरिंग की और हाउसकीपिंग, सिक्योरिटी एंड हाउसकीपिंग की, तो ये सिर्फ स्कूलों के लिए एग्जेम्प्ट है। जो ऑनलाइन एजुकेशन पीरियोडिकल्स हैं ये सिर्फ कॉलेजेस के लिए एग्जेम्प्ट हैं, बाकी के लिए टैक्सेबल हैं। और जो आपकी सर्विस रिलेटेड टू एग्ज़ाम, मतलब जो एंट्रेंस फाइनल एग्ज़ाम संबंधी वगैरह जो होती हैं, तो ये सब के लिए एग्जेम्प्ट कर दिया जाता है। एक बड़ी बात बोल रहा हूँ, नोट कर लीजिएगा कि जो नीड्स होती हैं, ज़रूरतें होती हैं, वो भिखारी की भी पूरी हो जाती हैं, और जो इच्छाएं यानी कि डिज़ायर्स जो होती हैं वो राजा की भी अधूरी रह जाती हैं। तो हमें पूरे खेल के अंदर यही देखना है कहाँ पर नीड है और कहाँ पर वो डिज़ायर है। जहाँ पर नीड होगी जीएसटी नहीं होगा, जहाँ पर सिर्फ एक डिज़ायर है तो वहाँ पर जीएसटी लगा दिया जाएगा। बच्चे का स्कूल में जाना एक नीड होती है, जीएसटी नहीं है। बच्चे का हमारी क्लासेस में आना नीड नहीं, एक डिज़ायर होती है, यहाँ पर जीएसटी लगा दिया जाता है। ठीक, अच्छा जी, तो वही वाली बात यहाँ पर करी गई है। दूसरा, जो टीसीएस की सर्विस अपनी है, जैसे मिड डे मील वगैरह, अगर इसे कोई गवर्नमेंट स्पॉन्सर करे तब भी एग्जाम्प्ट रहेगा, कोई कॉरपोरेट इसे स्पॉन्सर करे तब भी एग्जाम्प्ट रहेगा। जो गांव में आंगनवाड़ी होते हैं तो anganwadi is equal to playway school, तो उसको स्कूल की तरह ही ट्रीट किया जाएगा और अकॉर्डिंगली सारी बातें करी जाएंगी। जो अपने एजुकेशनल बोर्ड हैं उसे भी to the extent educational institute का दर्जा दिया जाता है और अकॉर्डिंगली सारी बातें वहाँ पर आकर करी जाती हैं। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। ठीक, <clears throat> उसके बाद में फिर हम और आगे बढ़ते हैं मालिक, और आगे बढ़ने पर मैं पता लगा कि जो कॉरपोरेट कम इंस्टीट्यूट का कल्चर जो निकल के आता है, तो बहुत सारे जो कॉरपोरेट्स हैं उन्होंने अपने स्कूल्स बना रखे हैं, जैसे अंबुजा सीमेंट फाउंडेशन हो गया, हिंदुस्तान सॉफ्ट एजुकेशंस हो गया, एशियन पेंट्स का हो गया अपना। तो ये जो एक प्रकार की प्रैक्टिकल ट्रेनिंग टाइप सर्विसेज देते हैं, तो इस पर भी जीएसटी नहीं लगाया जाता है। गवर्नमेंट की कुछ एक रोजगार परक यानी कि एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने वाली कुछ एक कोर्सेज रन कराती हैं और गवर्नमेंट की अलग अलग स्कीम है, एसडीआई स्किल डेवलपमेंट इनिशिएटिव और दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना, तो इनके पर आने वाली फीस भी जीएसटी के दायरे से मुक्त है। ट्रेनिंग, अगर हम गवर्नमेंट को कोई ट्रेनिंग ट्रेनिंग देते हैं, जैसे कि मैं आईआरएस ऑफिसर को ट्रेनिंग देता हूं, तो उससे जो मुझे पैसा मिलता है वो गवर्नमेंट से मिलता है, उस पैसे पर जीएसटी नहीं लगाया जाता है। ठीक, ऐसे करके बात हो जाती है। लेकिन इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर सरकार मुझे, हालांकि मुझे तो पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट पैसा सरकार ही देती है, लेकिन अगर मान लीजिए गवर्नमेंट सिर्फ सेवेंटी फाइव परसेंट भी बेयर करे ना, तब भी इसको यहाँ एग्जम्पशन दे दी जाएगी। ऐसे करके दान धर्म के बाद अब शिक्षा के बाद में बात आती है, दान धर्म शिक्षा स्वास्थ्य की बात आ जाती है।
स्वास्थ्य में बोलते हैं कि जो एनिमल्स की पहले बात करते हैं, service of health care. Health care में तीन चीज़ आती हैं, डायग्नोस करना, ट्रीटमेंट करना और केयर करना। तो पहले इन जानवरों की बात की है, बर्ड्स और एनिमल्स का, पशु पक्षियों का, तो उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाता है। जो जो एग्जम्पशंस विड्रॉ हुई हैं, मैं चाहता हूं कि आप उनकी अलग से एक लिस्ट बना लें और इस लिस्ट में पहला नाम आ रहा है कॉर्ड ब्लड बैंक की सर्विसेज, मतलब जो लेटेस्ट में पिछले साल छः महीने के अंदर जो एग्जम्पशंस आपकी विड्रॉ हुई हैं उनकी लिस्ट अलग से बना लीजिएगा। कॉर्ड ब्लड बैंक की सर्विसेज नाउ टैक्सेबल, अब ये टैक्सेबल हो चुकी है। Health care of human beings के अंदर बोलते हैं कि देखिए जब कोई ये डॉक्टर है, क्लिनिकल एस्टेब्लिशमेंट है, हॉस्पिटल वगैरह अपने पेशेंट को सर्विसेज दे रहे हैं, हेल्थ केयर की सर्विस दे रहे हैं, डायग्नोस्टिक ट्रीटमेंट और केयर की, तो उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाता है ऐसे करके। इसमें लेटेस्ट अमेंडमेंट ये भी है कि देखिए आईसीयू, सीसीयू, ये जो क्रिटिकल केयर वाली यूनिट्स होती हैं, इनमें पर डे किराया चाहे बीस हज़ार का, पचास हज़ार का, एक लाख रुपए पर डे का क्यों ना हो, यहाँ पर जीएसटी एग्जेम्प्ट रहेगा। लेकिन यहाँ से निकलने के बाद जब पेशेंट को रूम में शिफ्ट कर दिया जाता है तो रूम रेंट अगर पाँच हज़ार तक का है तो चलेगा, उससे ऊपर का है तो फिर जीएसटी वहाँ पे लगा दिया जाएगा। कितनी वैल्यू पे? फुल पे। भैया आर या पार की बात होगी, फुल पे जीएसटी लगवा दिया जाएगा, ऐसे करके मालिक यहाँ पर भूल देते हैं। हेल्थ केयर में क्या क्या आ जाता है भाई, वो डायग्नोस्टिक ट्रीटमेंट केयर वो तो सब है ही है अपना। What about pathology lab? Yes, pathology lab आपकी इंडोर आउटडोर कैसे भी हो सकती हैं, वो भी हेल्थ केयर के अंदर ही आती हैं। जो हेयर ट्रांसप्लांट है, सर्जरी वगैरह होती है, प्लास्टिक कॉस्मेटिक सर्जरी, अगर वो मैंडेट बाय डॉक्टर है, एज ए क्योर अगर की जा रही हैं सर्जरीज, फिर तो वो हेल्थ केयर का हिस्सा है। लेकिन अगर सौंदर्य प्रसाधन को बढ़ा, सौंदर्य को बढ़ाने के लिए, इस खूबसूरती बढ़ाने के हिसाब से आप करवा रहे हो, तो फिर वो आपका कॉस्मेटिक टाइप में आ जाता है, फिर इस पर जीएसटी लगवा दिया जाएगा ऐसे करके, ठीक है जी। और उसके बाद यहाँ पर बताने के लिए क्या है, जो कैंटीन होती है, कैंटीन में जो इंडोर सप्लाई की जा रही है तो वो तो आपका एग्जाम्प्ट रहेगा, लेकिन जो आउटडोर सप्लाई है, जो अटेंडेंट रोटियां तोड़ रहे हैं कैंटीन में जाके, तो उन पर जीएसटी लगवा दिया जाएगा। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। ठीक, हाँ सर एकदम ठीक है। दूसरा एक और बात, एम्बुलेंस की सर्विसेज देने वाला चाहे एक नॉन हॉस्पिटल हो, यानी कि मेरा जैसा व्यक्ति भी जिसका हेल्थ केयर सेक्टर से कोई मतलब नहीं है, ये भी एम्बुलेंस की सर्विस देगा तो जीएसटी नहीं लगाया जाएगा, because for providing ambulance services कोई डिग्री की आवश्यकता नहीं होती, वो will remain exempted. ये जो आईवीएफ टेक्नोलॉजी के जरिए जो uh, बच्चों का जन्म होता है, तो आईवीएफ इसमें जो खर्चा वर्चा आएगा ये भी आपका हेल्थ केयर का ही हिस्सा बनता है, इस पर भी जीएसटी की बात हम नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है रिहेबिलिटेशन सेंटर, यानी कि नशा मुक्ति केंद्र, जो अपनी यहाँ पर सप्लाईज दे रहे हैं। और नशा मुक्ति केंद्र या तो गवर्नमेंट के द्वारा एस्टेब्लिश्ड होते हैं या एक ट्रस्ट चला रहा होगा, तो रोगी को बिना बताए शराब छुड़ाएं एक हफ्ते में, तो ऐसे जो सेंटर हैं इनको जो फीस जाती है उस पर भी जीएसटी अपना नहीं लगाया जाएगा। आगे आ रहा है बायोमेडिकल वेस्ट करके, नोट कर लीजिए अलग से, पहले कभी ये एग्जेम्प्ट हुआ करता था <laughs> और उसके बाद लेकिन अब, अब मालिक ये आपका टैक्सेबल कर दिया गया है ऐसे करके, ठीक। अच्छा जी, आगे है जन सुविधाएं, सुलभ शौचालय, कि जब कोई वॉशरूम बाथरूम जो पब्लिकली हैं आप इस्तेमाल करते हो, जहाँ पर चार्ज देना पड़ता है एक रुपया, पाँच रुपया, दस रुपया, तो इस पर भी जीएसटी नहीं आएगा। लेकिन कभी-कभी बच्चा पूछता है, शरारती बच्चे जो होते हैं कि सप्लायर कौन है यहाँ पे, हम <laughs> या सुलभ शौचालय वाला, इस पर आप दिमाग लगाइएगा, बट मैंने इतना बता दिया कि एक रुपये, पाँच रुपये, दस रुपये पर जीएसटी नहीं आएगा, ठीक। आगे बात करते हैं फूफा की। दान, धर्म, शिक्षा, स्वास्थ्य के बाद अब खेल की बात आ जाती है। खेल यानी कि स्पोर्ट्स की। फूफा और फूफी सब एग्जेम्प्टेड हैं, मतलब फूफा मतलब क्या हो गया, फीफा। फीफा जो वर्ल्ड कप, अ, 2022 है वो सर्विसेज दे रहा हो या ले रहा हो, जीएसटी की बात वहाँ पर कतई नहीं करी जाएगी। अंडर 17 की जो बात कर रहे थे, अंडर 17 में जो बुआ है, फूफी है, यानी कि वुमेन्स कैटेगरी में आ रहा है, तो वो फीफा चाहे सर्विसेज दे रहा हो या ले रहा हो, जीएसटी की बात वहाँ पर भी नहीं करी जाएगी। साथ में एक और पॉइंट है, खेलों के लिए जो स्पॉन्सरशिप होती है, ये लगा बीएसएनएल चौक का कनेक्टिंग इंडिया टन टन टन, तो वहाँ पर भी जीएसटी की बात हम नहीं करके चलते हैं स्पॉन्सरशिप पर, ठीक है। आगे बोलता है इंडिविजुअल्स सर्विसेज जो होती हैं, जिसमें नाम आते हैं कुछ ऐसे, प्लेयर है, रेफरी है, अंपायर है, कोच या टीम मैनेजर है। नाम गिन लीजिएगा, प्लेयर, रेफरी, अंपायर, कोच या टीम मैनेजर, ये व्यक्ति अपनी सर्विसेज किसी आरएसबी को देते हैं, रिकॉग्नाइज स्पोर्ट्स बॉडी को देते हैं, जीएसटी की बात नहीं होगी। मोरओवर जब एक आरएसबी से बीसीसीआई दूसरी आरएसबी को से यूपी क्रिकेट एसोसिएशन सर्विस देती है तो भी जीएसटी की बात हम नहीं करके चलते हैं, ऐसा बोल दिया जाता है। दान, धर्म, शिक्षा, स्वास्थ्य, खेल के बाद अब आ, सरकार की बात करते हैं। सरकार की बात यहाँ पे आ गई है। सरकार में आया है आर्टिकल नंबर 243 जी और डब्ल्यू की चर्चा सबसे पहले यहाँ पे करी जा रही है। तो यहाँ बातें पहले दो हिस्सों में बांटकर करी जाएगी। ऊपर रखा है मैंने central government, state government, local authority या यूटी, और नीचे रखा हुआ है गवर्नमेंटल अथॉरिटी या गवर्नमेंट एंटिटी। मोटे तौर पर ऐसे मान के चलिए, जहाँ पर बोलते हैं central government, state government, local authority, UT, उसे प्योर गवर्नमेंट मानिए, और जहाँ पर गवर्नमेंटल अथॉरिटी या गवर्नमेंटल एंटिटी बोलते हैं तो सेमी गवर्नमेंट मान लीजिए कुछ समय के लिए। तो ज़्यादा इंपॉर्टेंस किसे दी जाएगी, प्योर गवर्नमेंट को या सेमी गवर्नमेंट को? सब प्योर गवर्नमेंट को। तो प्योर गवर्नमेंट आर्टिकल 243 जी और डब्ल्यू में आने वाली जो सर्विस हैं उन्हें देती है, तो स्ट्रेट फॉरवर्ड मनाही है, उसे सप्लाई तक नहीं बनने दिया जाता है, रूट ही नहीं जमने दी है, ठीक। मैंने आपको पहले बताया था कि सप्लाई ना बनने देने का मतलब है जड़ से उखाड़ कर फेंक देना, और सप्लाई बनाने के बाद फिर एग्जम्पशन से बाहर निकालने का मतलब है बालों को काट देना। जड़ें हैं लेकिन काट दिए तो मतलब कभी भी वो ऊपर उगकर आ सकते हैं वैसे करके, तो जड़ से उखाड़ कर फेंक दिया अगर सरकार देती है तो ये। लेकिन वही जब सेमी गवर्नमेंट इसको देगी आगे 243 जी और डब्ल्यू वाली सर्विसेज को, तो उसको एग्जेम्प्टेड रूट से बाहर निकाला गया, जो कि कंपेरेटिवली हल्का रूट है।
अगर यही सर्विसेज आउटसोर्स करते हैं तो क्या होगा? अगर प्योर गवर्नमेंट ने आउटसोर्स करी है तो उसको एग्जेम्प्ट किया जाएगा, और अगर सेमी गवर्नमेंट ने आउटसोर्स किया है तो उसे टैक्सेबल कर दिया जाएगा। चीज़ आपको बिल्कुल सामने है, वो अंतर यहाँ पर दिख रहा है प्योर गवर्नमेंट और सेमी गवर्नमेंट का, राइट? ओके जी। यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली है कि जो सर्विसेज आउटसोर्स कर रहे हैं, अगर कंपोजिट सप्लाई है तो सर्विस कंपोनेंट कम से कम 75% होना चाहिए। मोटे तौर पर ऐसे मानिए सर्विस कंपोनेंट 75 टू 100% है तो ही एग्जम्पशन मिलेगी, अदरवाइज पूरा का पूरा टैक्सेबल करवा दिया जाएगा। यहाँ पर एक छोटा सा पॉइंट, अच्छा आर्टिकल 243 जी और डब्ल्यू में क्या क्या चीज़ आती हैं आपकी, जैसे सैनिटाइजेशन की सर्विसेज हो गई और लाइक आपके लैंड रिफॉर्म हो गया, लैंड कंसोलिडेशन हो गया, अर्बन टाउन प्लानिंग हो गई, पब्लिक हेल्थ हो गई, कैटल पॉन्ड हो गया, street light, parking lots, bus stops, road, bridges, water supply, fire services etcetera, ये सब इसके अंदर आते हैं आर्टिकल 243 और जी और डब्ल्यू के अंदर, जो सरकार के काम होते हैं बेसिकली। धान को चावल में कन्वर्ट किया जाता है राइस मिल के अंदर, तो कन्वर्जन की जो प्रोसेस है जिसके लिए राइस मिल पैसे लेगा, जीएसटी लगेगा उसके ऊपर, ये बताया गया है। और आगे बोलते हैं कि भाई ऐसी कोई भी एक्टिविटी जो इस कैटेगरी में आ रही है, अगर 75 टू 100% की कैटेगरी में आती, जो 243 जी डब्ल्यू वाली है, 75 टू 100% वाली में आएगी तो एग्जेम्प्ट रहेगी, अन्यथा टैक्सेबल कर दिया जाएगा वैसे करके। नेक्स्ट पॉइंट है गवर्नमेंट सर्विसेज। तो गवर्नमेंट सर्विसेज के लिए मालिक यहाँ पर बात कुछ और अच्छे तरीके से की जाती है, तो मैंने एक प्रॉपर डायग्राम बनाया हुआ है इसके लिए, गवर्नमेंट सर्विसेज के लिए, कि गवर्नमेंट, ध्यान सुनिएगा मेरी बात, गवर्नमेंट सर्विसेज अगर दी जाती हैं टू नॉन बिजनेस एंटिटी को तो एग्जेम्प्ट रहेगी, क्योंकि सरकार चाहती है कि सरकारी सेवाएँ सस्ते दामों पर आगे तक पहुंचें <clears throat> वैसे करके। दूसरा, अगर ये दी जाती किसी बिजनेस एंटिटी को तो क्या होगा? हम्म, सर बिजनेस एंटिटी को दी जाती, चेक करना पड़ेगा कि जो बिजनेस एंटिटी है वो रजिस्टर्ड है या अनरजिस्टर्ड है। तो अगर अनरजिस्टर्ड है तो एग्जेम्प्ट करके चलेंगे, क्योंकि टैक्स लगा दिए तो कॉस्ट का पार्ट बन जाएगा, सरकारी सेवा महँगी हो जाएँगी। और अगर दिया जा रहा है रजिस्टर्ड बिजनेस एंटिटी को, मतलब कि जिसका प्रोसीडिंग फाइनेंशियल ईयर के अंदर टर्नओवर दस बीस चालीस से ऊपर जा रहा था, अमीर बिजनेस एंटिटी कह सकते हैं, उसको जा रहा है, तो वहाँ देखा जाता है कि क्या जो वैल्यू है वो अप टू 5000 है या नहीं है। हाँ, अगर वैल्यू अप टू 5000 है जीएसटी एग्जेम्प्ट हो जाएगा, उससे ऊपर जा रही है तो फिर वो टैक्सेबल हो जाएगा। अच्छा, टैक्सेबल करने पर भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि रजिस्टर्ड बिजनेस एंटिटी थी, जितना भी जीएसटी लगेगा उसका आईटीसी अवेलेबल हो जाएगा। तो अल्टीमेटली यहाँ पर लग भी गया तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके अलावा गवर्नमेंट की जो पीवीटी की सर्विस होती है <clears throat> पोस्ट ऑफिस की, और इसमें आपकी पोस्ट ऑफिस की सारी की सारी services as of now taxable कर दी गई हैं, सिर्फ इनलैंड लेटर कार्ड और पोस्ट कार्ड की जो सर्विस हैं, जो बेसिक सर्विस हैं, इनको छोड़कर, ठीक है, उनको लेता भी कौन है वैसे भी।
दूसरा, गवर्नमेंट की जो सर्विसेज है विद रिस्पेक्ट टू वेसल और एयरक्राफ्ट, तो वो भी आपकी टैक्सेबल हैं। और जो गवर्नमेंट की सर्विस हैं with respect to transportation of passenger और गुड्स, ये भी टैक्सेबल कर दिया गया है। तो पीवीटी जो है ये टैक्सेबल है, पोस्ट ऑफिस, वेसल, एयरक्राफ्ट और टी फॉर ट्रांसपोर्टेशन। इनको टैक्सेबल के पीछे ये जानबूझकर ज़बरदस्ती टैक्सेबल करी गई हैं, वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर प्राइवेट प्लेयर के साथ कंपटीशन आ रहा था। तो जैसे पोस्ट ऑफिस की सर्विस है तो साइड में कुरियर वाले का भी अपना ऑफिस है, तो कहता भाई साहब मैं और आप एक जैसी सर्विस दे रहे हैं, तो जब कुरियर पे जीएसटी है तो why not on post office, तो इससे मेरा धंधा पिट जाएगा, या तो अपने ऊपर से जीएसटी, या तो मेरे ऊपर से जीएसटी हटा दो या अपने ऊपर भी जीएसटी लगा लो, वी वांट पैरिटी। इसके चलते हुए गवर्नमेंट ने ये तीन सेक्टर को चुना है और तीन सेक्टर में पीवीटी के अंदर आकर अपना ये यहाँ पर टैक्स लगवा दिया जाएगा। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। ठीक साहब। <clears throat> उसके बाद अब हम और आगे बढ़े और आगे बढ़ते बढ़ते हम कहाँ पहुँच गए साहब कि जो applicability of GST on accommodation service, air force mess to its personnels, तो जहाँ पर वो एयरफोर्स मैस वगैरह की बात करके चलते हैं तो वो भी नॉर्मल तरीके से अपना एग्जेम्प्ट ही रहकर चलता है, तो उसमें कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। ये लेटेस्ट सर्कुलर आया हुआ था। आगे है लॉन्ग टर्म लीज की हम लोग बात करने जा रहे हैं मालिक। तो लॉन्ग टर्म लीज अगर दी जाती है, जैसे मैंने जेवर एयरपोर्ट का एग्जांपल लेके आपको ये चीज़ बतलाई थी, समझाया था कि कैसे करके, तो यहाँ सरकार ज़मीन एक्स्ट्रा खरीदती है, डेवलपमेंट जहाँ एरिया हो रखा होता है, और लॉन्ग टर्म लीज यानी थर्टी ईयर और मोर की लीज पर देती है। पार्ले जी वगैरह वहाँ पर बड़े बड़े प्लांट अपने लगा रहे हैं और गवर्नमेंट को लंबे समय तक मोटा रेंटल खाने को मिलता है। तो इस के रिस्पेक्ट में बात करी गई, तो यहाँ पर जब ये ज़मीनें दी जाती हैं तो जो रेंटल दिया जाएगा उस पर तो नॉर्मल तरीके से जीएसटी लगेगा और क्रेडिट भी सामने वाले यूनिट को मिल जाएगा। लेकिन इसमें जो अपफ्रंट पैसा होता है, जो शुरू में मोटा अमाउंट दिया जाता है, जैसे सिक्योरिटी पगड़ी टाइप नहीं होता, उसके ऊपर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। उसके पीछे कारण साफ है कि भाई अभी तो जीएसटी लगा दिया गया तो अभी फैक्ट्री बन रही है, प्रोडक्शन होगा, चार पाँच साल चलेगा, तो उसमें ना पैसा ब्लॉक हो जाएगा, इसलिए जो इनिशियल अमाउंट है, टोकन अमाउंट होता है, उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। दूसरा, अगर ये सर्विस देने वाली प्योर गवर्नमेंट है फिर तो एग्जेम्प्ट रहेगा रहेगा। अगर मान लीजिए गवर्नमेंट का इसमें कोई पार्टिस प्राइवेट पार्टिसिपेशन को लेकर तभी आगे काम कर रही है, तो वैसे वाले केस में तो कम से कम गवर्नमेंट का जो शेयर है वो ट्वेंटी परसेंट तक होना चाहिए। आगे बोलते हैं स्पेक्ट्रम। स्पेक्ट्रम के बारे में अगर मान लीजिए जो स्पेक्ट्रम का पैसा है वो एक चार दो हज़ार सोलह से पहले का है, उस समय पर स्पेक्ट्रम की सर्विसेज पर टैक्स नहीं लगता था। पुराना पैसा है और वो पुराना पैसा साहब आपको अब आकर मिल रहा है जीएसटी के फेज में आकर। तो बात यहाँ पर देखने वाली है कि इस पर जीएसटी आएगा या नहीं आएगा, ऐसे करके बोला जा रहा है मालिक। ठीक सर जी। तो अब नई जब पुराना पैसा है जिस समय टैक्स नहीं था, अब आएगा तो उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। इंडियन रेलवे, इंडियन रेलवे को सर्विस मिलती है इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन से by way of leasing of assets, wagon coach वगैरह। अब ये टैक्सेबल है।
गवर्नमेंट की बहुत सारी टेस्टिंग टूस्टिंग होती हैं, जैसे कि calibration, safety check, fire certificate, ये वो, ये सब एग्जेम्प्टेड है। एफ एस एस ए आई की जो सर्विसेज थी अब ये टैक्सेबल हो गई है, मार्केट मार्क इट, अब ये टैक्सेबल हो गई है। जीएसटी पोर्टल जो सर्विस देता था, यानी कि जीएसटीएन जो कंपनी है वो गवर्नमेंट को सर्विस देती थी, पहले ये एग्जेम्प्ट थी, अब ये टैक्सेबल हो गई है। मार्क इट। नॉन परफॉर्मेंस, किसी गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट को ब्रेक करने पर आपने जो पैसा गवर्नमेंट को देना होता है उस पर भी जीएसटी नहीं आएगा। एग्रीकल्चर, अगर सरकार के द्वारा दी जाने वाली services by way of giving right to use natural resources, जैसे किसान आदमी अपना तालाब वगैरह से, नदियों से, नालों से अपने खेतों की सिंचाई करता है, जिसके लिए उसे पैसा देना होता है सरकार को, उस पर जीएसटी नहीं आएगा, बशर्ते कि वो इसे यूज़ कर रहा है किसान अपने खेती बाड़ी के लिए या पशुपालन के लिए। पशुपालन में घोड़े नहीं आते हैं। कोल माइन के संबंध में भी वैसा ही सीन है जैसा कि स्पेक्ट्रम के संबंध में था। एक चार दो हज़ार सोलह से पहले का कुछ पेमेंट्स है, अब आ रहा है जीएसटी की बात उस पर कतई भी नहीं करी जाएगी। उसके बाद है मर्चेंट ओवरटाइम फी। अगर एक इंपोर्टर एक्सपोर्टर का कार्गो है, हॉलीडेज पर या जो वर्किंग आवर्स हैं उनके बियॉन्ड आ रहा है, तो इंपोर्टर एक्सपोर्टर से कुछ एक्स्ट्रा पैसा लिया जाता है, उस एक्स्ट्रा पैसे को बोलते हैं मर्चेंट ओवरटाइम फी, उस पर जीएसटी नहीं आएगा। आरटीआई डालने की जो फीस है दस रुपये, उस पर भी जीएसटी नहीं आएगा। और ईआरसीसी का कॉन्सेप्ट तो मैंने बहुत ही शानदार तरीके से आपको बता रखा है। उसमें एक्सेस रॉयल्टी कलेक्शन की बात करके चलते हैं तो जो भी शुरू में एक फिक्स्ड, हम जब जब भी किसी माइन वगैरह का ठेका वेका लिया जाता है, एक फिक्स अमाउंट होता है, एक वेरिएबल होता है। फिक्स मान लीजिए दो हज़ार करोड़ का था, इस पर रेसिपिएंट रिवर्स चार्ज में गवर्नमेंट को टैक्स जमा कर देता है, क्योंकि ये माइनिंग का राइट देने वाली गवर्नमेंट है और गवर्नमेंट सर्विस पे जब बी टू बी होती हैं तो नॉर्मली उन पर रिवर्स चार्ज लगता है, इस पर भी रिवर्स चार्ज लगेगा। जो वेरिएबल पार्ट होता है उसके लिए गवर्नमेंट किसी थर्ड पार्टी को ऑथराइज करती है कि तू हमें फिक्स दे दे और जो भी वहाँ से वेरिएबल अमाउंट आएगा वो तू रख लियो। अब जो वेरिएबल अमाउंट आया वो दिलवा दिया थर्ड पार्टी को, मान लो वो दो लाख दो करोड़ बनता था, उस दो करोड़ पर ओरिजिनल पार्टी गवर्नमेंट को आरसी में टैक्स भर चुकी है। अब गवर्नमेंट ने इसके लिए फिक्स कर रखा था यहाँ पर आकर डेढ़ करोड़ कि थर्ड पार्टी डेढ़ करोड़ गवर्नमेंट को देगी, तो ये डेढ़ करोड़ उसी दो करोड़ में से है जिसपे कि वो ओरिजिनल पार्टी पहले टैक्स भर चुकी है, तो अब इस डेढ़ करोड़ पर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। ऐसे करके गारंटी बाय गवर्नमेंट, जब किसी गवर्नमेंट अंडरटेकिंग को मोटा ले लेना, लोन लेना पड़ता है बैंक वगैरह से, तो बैंक्स गारंटी की उम्मीद करते हैं सरकार इसके पीछे गारंटी दे हमें, कल कुछ दिक्कत हुई तो सरकारी खजाने से हमें पैसा मिल जाएगा। तो इसके लिए गवर्नमेंट अपनी अंडरटेकिंग्स को गारंटी देती है, उसके बदले अपनी ही अंडरटेकिंग से कुछ गारंटी कमीशन लेती है, उस गारंटी कमीशन पर जीएसटी नहीं आएगा। दान धर्म, शिक्षा, स्वास्थ्य, खेल, सरकार की बात के बाद अब यहाँ पर किसान की बात आ जाती है। किसान को अपने ट्यूबवेल का कनेक्शन लगवाने के लिए जो खर्चा करना पड़ता है जीएसटी से मुक्त है। आगे है चावल, राइस जो कि मेन फूड है, loading, unloading, packaging, storage, warehousing etcetera सब एग्जेम्प्टेड है। माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस की जो वेयर हाउसिंग है एग्जेम्प्टेड है। दाल दलिया फल सब्जी की वेयर हाउसिंग एग्जेम्प्ट है। दाल दलिया फल सब्जी की वेयर हाउसिंग एग्जेम्प्ट है। कॉटन चाहे गिंड हो या बिल्ड हो, पहले एग्जेम्प्ट इनकी वेयर हाउसिंग, बट अब ये टैक्सेबल हो गया है। कॉटन गिंड हो या बिल्ड हो, now it is taxable इसके ware housing. Electricity transmission distribution अगर देने वाले दे रहे हैं, यानी कि जो ऑथराइज्ड हैं इलेक्ट्रिसिटी कंपनीज वगैरह हैं, तो जीएसटी नहीं आएगा। अदरवाइज कोई अनऑथराइज्ड पर्सन दे रहा है तो उस पर जीएसटी लगवा दिया जाएगा। ठीक, यानी कि इलेक्ट्रिसिटी के केस में या तो जीएसटी आएगा या फिर इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी आएगी, तो इनमें से कोई एक ही निकल कर आता है। फ्यूमिगेशन की जो सर्विसेज थी पहले एग्जेम्प्ट थी, now taxable, mark it. Agriculture के संबंध में जो भी सर्विस ली जाती है, एग्रीकल्चर में आता है कल्टीवेशन ऑफ प्लांट आ जाते हैं और रियरिंग ऑफ एनिमल्स आ जाते हैं। रियरिंग ऑफ एनिमल में हॉर्स यानी घोड़े नहीं आते हैं, तो इन और या फिर एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, तो खेतीबाड़ी, पशुपालन और एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के रिस्पेक्ट में किसान को ढेरों टाइप की सर्विसेज लेनी होती हैं, उन ढेरों टाइप की सर्विस पर जीएसटी नहीं आता। क्या है वो ढेरों टाइप की सर्विसेज कि जिसमें आपका लाइक सर्विस हो गई कट कल्टीवेशन की, हार्वेस्टिंग की, थ्रेशिंग की, प्लांट प्रोटेक्शन की, टेस्टिंग की, सप्लाई ऑफ फार्म लेबर की, या खेतों पर छोटी मोटी एक्टिविटी होती हैं जैसे tending, pruning, cutting, harvesting, drying, cleaning, trimming, sun drying, fumigation, curing, sorting, grading, cooling, bulk packaging, इस तरह की, यानी कि जो ऐसी छोटी मोटी एक्टिविटीज़ हैं जिससे agriculture produce will remain the agriculture produce, उसका करेक्टरिस्टिक चेंज नहीं होता है। टमाटर टमाटर रहेगा, टमाटो सॉस नहीं बन जाएगा। तो आगे है रेंटिंग ऑफ एग्रो मशीनरी वगैरह, आप खाली ज़मीन को किराए पर देते हैं, खाली ज़मीन को ज़मीन को ही या फिर उस ज़मीन पर बने हुए घर के साथ देते हैं, तो वहाँ भी जीएसटी की बातें आपसे नहीं करी जाती हैं। आगे है loading, unloading, packaging, storage, warehouse of agriculture produce, वहाँ भी नहीं है। एग्रीकल्चर एक्सटेंशन सर्विस पर भी अपना जीएसटी नहीं लगाया जाता है। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे, ठीक है। यहाँ पर जो मार्केटिंग कमेटी होती है, जैसे सम अनाज मंडी, फल मंडी या जो सरकारी धर्म कांटे होते हैं, तो इनका भी अपना कुछ चार्जेस होते हैं, उन चार्जेस पर भी जीएसटी नहीं आता है। लेकिन फिर I repeat, fumigation of warehouse जो होता है, तो फ्यूमिगेशन की जो सर्विस है now taxable हो गई हैं। मार्केट जॉब वर्क, तो आ, किसी एग्रीकल्चर प्रोड्यूस के रिस्पेक्ट में अगर आप एक जॉब वर्क की बात कर रहे हैं तो उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा वैसे करके। पर ध्यान दीजिए, कभी भी हम घोड़ों की बात नहीं कर रहे हैं, घोड़े ऑलवेज टैक्सेबल रहेंगे। फिर एक और बात यहाँ निकल के आई अपनी, क्या बोला, इंसेमिनेशन, जो कृत्रिम गर्भाधान होता है, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन होता है, जैसे ह्यूमन बींग्स के लिए आईवीएफ है, ऐसे ही पशुओं के लिए होता है आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन। तो इंसानों के लिए भी एग्जेम्प्टेड था और यहाँ पर भी वो एग्जेम्प्टेड ही है। स्लॉटरिंग, यानी कि जब जन्म होता है नया तो वहाँ तो एग्जम्पशन है, लेकिन मृत्यु पर टैक्स लग जाएगा। Slaughtering now taxable market, slaughter house की services now taxable market. Fruits and vegetables, फल सब्जी को खेतों से एक व्यापारी आदमी फल सब्जी को ले जाता है और अपने गोदाम में ले जाकर उनको साफ साफ करता है, ठंडा करता है, पकाता है, वैक्स लगाता है, छोटी मोटी रिटेल पैकेजिंग करवाता है। तो इन सभी एक्टिविटीज़ के रिस्पेक्ट में हम जीएसटी की चर्चा नहीं करके चलते हैं, वैसे करके मालिक बोल दिया जाता है। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे, ठीक राधे, हाँ जी। आगे है जो national centre for cold chain development NCCCD, तो इसकी सर्विस जो कोल्ड चेन में बिजनेस के ऑपरेटर्स हैं उनको दी जाती है मेंबरशिप के रूप में, वहाँ पर भी जीएसटी की बात नहीं करी जाती है। दान धर्म, शिक्षा, स्वास्थ्य, खेल, सरकार, किसान के बाद अब नंबर आ गया है मनोरंजन का। मनोरंजन में बोलते हैं कि जू एंड जू नहीं zoo, zoo zoo and protected monument जो होते हैं अपने, वहाँ पर नहीं लगेगा जीएसटी। जैसे मैं गया था पूना में पढ़ाने के लिए, जब मैं गया था ना, अभी पीछे बैच कंप्लीट करके आया हूँ मैं, तो मैं शनिवार वाड़ा गया था, पच्चीस रुपये की टिकट वहाँ लगी थी, तो एक प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट है, उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। तो एंट्री एडमिशन फ़ी है museum, national park, wild life sanctuary, tiger reserve, zoo and protected monument, no question of GST at all. उसके बाद आर्ट, कल्चर और स्पोर्ट्स। अब ध्यान से सुनिएगा मैं क्या बोल रहा हूँ। रिक्रिएशन यानी कि फन एक्टिविटीज़ जो होती हैं, fun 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 activities art और कल्चर से संबंधित है और देने वाले हैं एक इंडिविजुअल, जीएसटी नहीं लगेगा। देसी भाषा में सुनिए, हॉबी क्लासेस हैं और कोई पड़ोस की दीदी या आंटी चला रही हैं, जीएसटी नहीं आएगा। लेकिन वही हॉबी क्लासेस अगर किसी फर्म ने चलाई या कंपनी ने चलाई, जीएसटी लग जाएगा। समझ में आ गई बात? गली मोहल्ले में चलने वाले जो क्लासेस हैं, इंडिविजुअल जो चला रहे हैं, दीदी या आंटी या भैया जी चला रहे हैं, उस पर जीएसटी नहीं आएगा। जो स्पोर्ट्स वाली एक्टिविटीज़ हैं उसे फन नहीं कह सकते हम <laughs> क्योंकि तो प्रोफेशनल ट्रेनिंग ही होती है। उसे अगर एक ट्रस्ट चलाए तो ही एग्जम्पशन मिलेगी, अदरवाइज एग्जम्पशन नहीं मिलेगी। ठीक, एंटरटेनमेंट पर आ जाते हैं अपना हम, और एंटरटेनमेंट का मतलब समझाया था विद्या बालन ने हमें। वो कह रहे कि जो मज़ा होता है वो दो तरीके का होता है। एक होता है एक्टिव मज़ा, जहाँ पर हम फिजिकली इन्वॉल्व होते हैं, जैसे कि आ, हम आ, उसमें गए वाटर पार्क में जाते हैं तो वी आर फिजिकली एंगेज्ड।
और एक मजा होता है पैसिव मजा, कि मजा तो कोई और नहीं रहा होता है, उसको देखकर हमें मजा आ रहा होता है, ये पैसिव मजा है। मतलब जैसे मूवी देख रहे हैं आप, दिमाग तुम्हारा खराब हो गया, बिल्कुल उल्टा समझते हो। मूवी देख रहे हैं हम लोग, तो मूवी में जो पर्दे पर सीन चल रहा होता है, जो क्रिएट किया हुआ होता है, तो उसे देखकर जो हमें मजा आ रहा होता है ना, हम कुछ नहीं पॉपकॉर्न खा रहे हैं बैठे बैठे, कुछ नहीं कर रहे, चुपचाप सीट बैठे हैं, लेकिन वो पैसिव मजा है। तो ज़्यादा बेहतर उच्च कोटि का जो मजा है वो कौन सा माना गया है, वो है एक्टिव मजा। ठीक, तो <clears throat> ये जो एक्टिव मजा है तो इस पर तो भाई साहब जीएसटी लगेगा, क्योंकि सरकार देखती है कि कहाँ मौके पे चौका मारना, या बंदा ज़्यादा खुश होता है, ज़्यादा खुश है तो भैया ले लो इससे जीएसटी। और जहाँ पैसे मजा है तो वहाँ कुछ कैटेगरी बना दी उन्होंने। उन्होंने कहा कि अगर स्पेसिफाइड एंटरटेनमेंट इवेंट है तो सर्कस है, डांस है, थिएटर है, अवार्ड फंक्शन है, पेजेंट है, रिकॉग्नाइज स्पोर्ट्स इवेंट है, जहां पर टिकट पाँच सौ रुपये पर पर्सन, बोलेंगे सस्ता मजा। अगर स्पेसिफाइड सस्ता मजा है जीएसटी नहीं लगेगा, अदरवाइज जीएसटी लग जाएगा। अगर स्पेसिफाइड नहीं है, जैसे मूवी एंटरटेनमेंट में आती पर स्पेसिफाइड इवेंट में नहीं आती, उस पर टैक्स लग जाएगा चाहे टिकट कितने का भी हो। या फिर सर्कस, डांस, थिएटर वगैरह महंगा है, हज़ार रुपये का टिकट है तो जीएसटी लग जाएगा। तो स्पेसिफाइड इवेंट हो और 500 तक की है तो तो एग्जम्पशन है, वरना हर केस में टैक्सेबल कर दिया जाएगा, क्योंकि मजा है तो मजे में व्यक्ति मजे मजे में टैक्स दे जाता है। फूफा फूफी की यहाँ से फिर से बात हो जाती है। अब पहले ही बात हो चुकी है कि इनकी जो एंट्री टिकट होती है उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाता है। फोक और क्लासिकल आर्ट, तो यहाँ पर बोलते हैं कि इनका जो डेढ़ लाख तक की अमाउंट दिया गया है कि डेढ़ लाख तक का बनता है तो जीएसटी नहीं आएगा, उससे ऊपर का है तो पूरे पे लग जाएगा। लेकिन जहाँ ब्रांड एम्बेसडर का नाम आ जाए full amount liable to GST हो जाता है। ठीक, अब आती है बात जीपीआरएस की। और जीपीआरएस में पहले हम आर की बात करते हैं। आर में रेंटिंग अकोमोडेशन की बात हो रही है। प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो घर बनवाए जा रहे हैं उनके कंस्ट्रक्शन पर, कंस्ट्रक्शन सर्विस पर जीएसटी नहीं है। ध्यान दीजिए, हम कंस्ट्रक्शन मटेरियल पर कभी जीएसटी को एग्जेम्प्ट नहीं करेंगे, हम बात कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ यहां पर सर्विसेज की, राइट। उसके बाद कंस्ट्रक्शन ऑफ सिंगल यूनिट कर रहे हो, अपना घर बना रहे हो, कोठी बना रहे हो या छोटा घर बना रहे हो या बंगलो बना रहे हो, अपना घर है, रोटी कपड़ा और मकान बेसिक नीड में आता है, तो उसकी कंस्ट्रक्शन सर्विस जीएसटी से मुक्त है। लेकिन अगर फ्लैट कल्चर में चले जाते हो तो उसे सिंगल यूनिट नहीं बोलते। A building comprising more than one unit will be called as residential complex. तो जो रेजिडेंशियल कॉम्प्लेक्स का निर्माण होगा तो उस पर टैक्स लगवाया जाएगा। ठीक, ओके सर जी। एंड <clears throat> उसके बाद फिर हम और थोड़ा सा आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पर आकर hotel, motel, guest in house वगैरह पहले हज़ार रुपये की हज़ार तक के थे तो एग्जम्पशन दी जाती थी, छोटे मोटे ओयो के हो गए या धर्मशालाएं हो गई, पहले एग्जम्पशन हुआ करती थी, लेकिन अब ये टैक्सेबल कर दिए गए हैं। मार्क इट, ठीक सर।
लॉन्ग टर्म अकोमोडेशन की बात कर रहे हैं तो लॉन्ग टर्म अकोमोडेशन में बोलते हैं कि जैसे मान लीजिए आंटी के घर पे जाके आप किराए पर कमरा ले रहे हैं, उस पर जीएसटी नहीं लगेगा, लेकिन अगर ये ट्रांजैक्शन बी टू बी हो गई तो टैक्स लगेगा और रिवर्स चार्ज में रेसिपिएंट टैक्स भरेगा। एक नई क्लैरिफिकेशन यहाँ पर ये आई है कि मान लीजिए मैं एक प्रोप्राइटरशिप कंसर्न हूँ, यानी कि एज इंडिविजुअली काम कर रहा हूँ मैं, और मैं रजिस्टर्ड पर्सन हूँ, और अगर मैं आंटी के यहाँ जाके किराए पर कमरा लेता हूँ तो ट्रांजैक्शन को बी टू सी मानेंगे या बी टू बी मानेंगे। तो डिपेंड करता है कि मैं उसे किस कैपेसिटी में ले रहा हूँ। मैं उसे अपनी पर्सनल कैपेसिटी में अपने परिवार के साथ रहने के लिए ले रहा हूँ, फिर बी टू सी मानेंगे, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। और अगर मैं उसे अपने एम्प्लॉय को ठहराने के लिए दे रहा हूँ, मेरे बिजनेस संबंधी ले रहा हूँ, तो फिर वो अपना टैक्सेबल हो जाएगा। तो यहाँ पर देखा जाएगा कि वो पर्सनल कैपेसिटी में ले रहे हो या फिर आप अपने उसे बिजनेस कैपेसिटी में ले रहे हो एज ए बिजनेसमैन, तो उस हिसाब से यहाँ पर बात करी जाती है। फिर बात थोड़ी सी और आगे बढ़ी और <coughs> और आगे बढ़ने के बाद हमें पता लगा कि भाई जो टेनेंसी प्रीमियम होता है उसका भी ट्रीटमेंट वैसे किया जाएगा जैसे कि रेंट का किया जाता है। टेनेंसी प्रीमियम एक प्रकार से एडवांस रेंट ही होता है। यहाँ टीडीआर और एफएसआई की बात करी जाती है, जिसका कि हम लिंक करके चलते हैं अपने रिवर्स चार्ज के चैप्टर से वैसे करके। तो उसमें यह देखा जाता है कि जो बिल्डिंग है, अगर उस पूरी बिल्डिंग पर बिल्डिंग बनते बनते बिकी तो पूरी बिल्डिंग पर टैक्स आ जाएगा और टीडीआर एफएसआई एग्जेम्प्ट अपना हो जाता है। बिल्डिंग बनने के बाद बिकी तो बिल्डिंग पर टैक्स नहीं आया तो फिर टीडीआर एफएसआई टैक्सेबल हो जाते हैं और आरसीएम चैप्टर बोलता है कि उस पर रिवर्स चार्ज लगाया जाता है, ठीक ऐसे करके। एंड उसके बाद फिर आगे बढ़े, लॉन्ग टर्म लीज की बात हो गई। ज़मीन को जो लैंड होती है उसे आप ऐसे ही बेच दो तो भी जीएसटी नहीं है, और ज़मीन खरीदी, उसका श्रृंगार किया, उसकी लेवलिंग कराई, मिट्टी विट्टी डलवाई, बोरिंग बोरिंग कराया, तो उस प्रकार से श्रृंगार करके बेचा, तब भी ज़मीन ज़मीन ही रहेगी, करेक्टरिस्टिक चेंज नहीं हो जाएगा, फिर भी जीएसटी की बात नहीं होगी। हाउएवर जो इस सर्विस आपने ली है बोरिंग कराने की, ये वो करने की, उन सर्विस पर इंडिविजुअली टैक्स आएगा, बट सर्विस लेने के बाद आप ज़मीन बेच रहे हो तो ज़मीन पे नहीं आएगा। जीपीआरएस में आता है आपका पी, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ पैसेंजर, जिसमें हम जल, थल और वायु की बात करते हैं। जल की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर आता है अपना इनलैंड वाटरवेज, यानी कि बोट वगैरह जो होती हैं वो एग्जेम्प्ट होती हैं। अदर वाटरवेज में डिपेंड करता है कि अगर वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है जीएसटी नहीं आएगा, अगर वो आपका टूरिज्म है जीएसटी लग जाएगा। थल में रोड और रेल दो बात होती है, रोड में दो बात हो जाती है, contract carriage, stage carriage. Contract carriage में भी दो बात हो जाती हैं, एसी तो taxable, non AC contract carriage है, नॉन एसी है तो डिपेंड करेगा। स्पेशल बस है टैक्सेबल हो जाएगा, जैसे बारात की बस, आज मेरे यार की शादी है, ऐसा लगता है पूरे संसार की शादी है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट है जीएसटी एग्जेम्प्ट हो जाएगा, टूरिस्ट व्हीकल है तो जीएसटी लगा दिया जाएगा, ठीक है।
तो ये मौका देख रहा है भाई साहब कहाँ जीएसटी लिया जा सकता है। स्टेज, अच्छा रोड में स्टेज करेज है, एसी है, टैक्सेबल होगा, नॉन एसी है, एग्जेम्प्ट हो जाएगा। उसके बाद जो रेल थी, रेल में भारतीय रेल है, भारतीय रेल में दो बातें, हिल एरियाज में चलने वाली फर्स्ट क्लास है या नॉर्मल एरियाज में चलने वाली एसी कोच है, चाहे फर्स्ट सेकंड थर्ड कोई सी कैटेगरी का हो, ये टैक्सेबल रहेगा, अदरवाइज एग्जेम्प्ट होगा। रेल में other than Indian railway, metro, mono, tram etcetera, ये ऑल these are exempted. ठीक, जो अंडमान निकोबार जब जाते हैं तो वहाँ पर फेरीज चलती हैं, तो फेरीज अगर डिजाइंड फॉर टूरिज्म तो जीएसटी के दायरे में आएगी, और अगर वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के लिए इस्तेमाल हो रही है तो फिर जीएसटी नहीं आएगा, क्योंकि अंडमान निकोबार निकोबार पर जाएंगे तो सड़कें कम, वहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन का मेन माध्यम एक आइसलैंड से दूसरे आइसलैंड पर जाने के लिए ये फेरीज का ही होता है। फेरीज मतलब एक मोटर बोट हो गई अपनी ना, उसी के माध्यम से हम जाते हैं। ठीक है जी, जिससे हम जाके अगर आपको अंडमान निकोबार घूमने जाना है तो पोर्ट ब्लेयर पे जाके लैंड करेंगे, तो वहाँ से आप हैवलॉक बीच उस पर आइसलैंड पे जाना है, नील पे जाना है, जो भी जाना है आपने, तो फेरीज का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, तो ये हमारी बात होगी। लेटेस्ट ये क्लैरिफिकेशन यहाँ पर आई हुई थी, वो मैंने आपको यहाँ पर आकर मालिक बता दिया है वैसे करके। हम्म, ओके। जलथल और वायु की बात करते हैं तो वायु में दो एग्जम्पशन है। नॉर्थ ईस्ट रीजन पर आपकी फ्लाइट लैंड कर रही है या टेक ऑफ कर रही है, जीएसटी नहीं आएगा। पर इसमें अमेंडमेंट ये बोलती है कि अगर ये आप इकोनॉमी क्लास में थे तो ही एग्जम्पशन में है, अगर आप इकोनॉमी क्लास में नहीं थे तो फिर टैक्स लग जाएगा। बात बिल्कुल ठीक है। दूसरा, आरसीएस रीजनल कनेक्टिविटी स्कीम के तहत जो फ्लाइट उड़ाई जा रही हैं उन पर भी जीएसटी नहीं लगाया जाएगा, ऐसे करके मालिक बोल दिया जाता है। इसमें अगला पॉइंट आता है आपका एम्बेसी का। तो एम्बेसी जो भी वीज़ा चार्ज के लिए जो फीस वीस लेके चलती है वहाँ no question of GST, driving licence, passport etcetera, कोई जीएसटी की बात नहीं होगी। टूर ऑपरेटर की सर्विस की बात करते हैं तो उसमें ये बोला गया है कि देखिए अगर कोई इंडियन है और किसी विदेशी को इंडिया में घुमाता है टैक्स लग जाएगा। अगर इंडियन किसी विदेशी को इंडिया के बाहर घुमाता है टैक्स बिल्कुल नहीं आएगा। लेकिन अगर दोनों जगह कंबाइंड टूर में घुमाता है तो क्या होगा, तो प्रपोर्शनेट करके चलेंगे। प्रपोर्शनेट करने के दो तरीके हैं, एक टेक्निकल एक नॉन टेक्निकल। नॉन टेक्निकल बोलता है आधा आधा, फिफ्टी फिफ्टी कर दो, बात खत्म। और टेक्निकल बोलता है नंबर ऑफ डेज के हिसाब में आप उसे एलोकेट करो। नंबर ऑफ डेज की कैलकुलेशन करते समय हम जो हाँ जो भी निकल के आएगा प्रपोर्शनेट से निकल के आएगा वो, कि प्रपोर्शनेट में ये देखो फॉरेन वाला कितना था, एग्जेम्प्ट वाला कितना है वो देखो, और 50% जो हमने नॉन टेक्निकल किया था तो फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट और जो प्रपोर्शनेट एग्जम्पशन वाला निकल के आया वो विच एवर इज क्या लेस, जो भी कम होगा उसको यहाँ पर आकर हम लोग एग्जेम्प्ट कर देंगे। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। एक विशेष बात ध्यान रख के चलनी है यहाँ पे, अगर जो मान लीजिए हम बोलते हैं कि भाई समय लगा 4 दिन 4 घंटे, अभी 4 घंटे को क्या मानोगे, तो 4 घंटे को मानते हैं आधा दिन।
यानी कि बारह या उससे कम है तो भैया बारह माने जाएंगे, और बारह से ऊपर है तो फिर उसे पूरा एक दिन मान लिया जाएगा। जैसे रुपी को राउंड ऑफ नहीं करते कि पचास पैसे या उससे ऊपर है तो एक रुपया मान लेंगे, पचास पैसे या उससे कम है तो उसे इग्नोर कर देंगे, है ना, ऐसे था ना। तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, तो पचास पैसे को मान लो बारह घंटे की स्टेज पर आकर कि बारह घंटे से ऊपर है तो पूरा दिन मानेंगे, बारह घंटे से नीचे है तो बारह घंटे मानेंगे, खत्म नहीं कर रहा उसे, कर बारह घंटे मानेंगे उसे, दो घंटे, एक घंटे, चार घंटे, छः घंटे, उसे आधा दिन मानेंगे, आप बारह घंटे मतलब आधा दिन उसे कंसिडर किया जाएगा। उसके बाद <clears throat> आगे बढ़े मालिक, ट्रांसपोर्टेशन ऑफ गुड्स की बात हुई, यहाँ पर भी जल, थल और वायु की ही बातें करी जानी है। तो जब जल की हमने बातें करी तो इनलैंड वाटरवेज एग्जेम्प्टेड है और जो अदरवाइज वो टैक्सेबल है। जो थल है बाई रोड, जीटी और कुरियर आपके टैक्सेबल हैं, बाकी सारे एग्जेम्प्टेड हैं। रेल की बात करेंगे टैक्सेबल है। वायु की बात करेंगे डोमेस्टिक ट्रांसपोर्टेशन वगैरह हो रहा है तो अकॉर्डिंगली उस पर कुछ वैसे तो एग्जम्पशन नहीं, पर हाँ गुड्स वाइज एग्जम्पशन जरूर दे दी जाती है। और वो गुड्स वाइज एग्जम्पशन क्या है, इसमें है मिल्क, दूध, नमक, नमक, दूध, आटा, दाल, चावल, नमक, दूध, नमक, दूध, आटा, दाल, चावल। एग्रीकल्चर प्रोड्यूस, न्यूज़पेपर, मैगजीन्स, मुझे याद आ रहा है पुणे में बड़ा खेल हुआ था इसको याद करने को लेकर। Milk, salt, flour, pulses, rice, आटा, दाल, चावल, आटा, दाल, दूध, I repeat, नमक, दूध, आटा, दाल, चावल, agriculture produce, newspaper, magazines, relief material, defence material, ये आपके एग्जम्पशन कैटेगरी में आ जाएंगे, चाहे ये रेल के द्वारा ढोए जा रहे हैं, वेसल के द्वारा ढोए जा रहे हैं, या फिर ये जीटी के द्वारा ढोए जा रहे हैं वैसे करके। उसके बाद रेलवे इक्विपमेंट now taxable हो गए हैं, इनका ट्रांसपोर्टेशन। जो आपकी एग्जम्पशन, स्पेशल एग्जम्पशन हुआ करती थी पंद्रह सौ और दो हज़ार वाली, वो भी यहाँ पर विड्रॉ कर ली गई है। और बड़ी बात बोल रहा हूँ, ध्यान सुनिए कान खोलकर, इंटरनेशनल ट्रांसपोर्टेशन चाहे इंपोर्ट कार्गो के रिस्पेक्ट में हो या एक्सपोर्ट कार्गो के रिस्पेक्ट में हो, जीएसटी की बात नहीं होगी, चाहे आप वेसल की बात कर रहे हैं चाहे आप एयरक्राफ्ट की बात कर रहे हैं, all international transportation are exempted from GST. Nutshell में सारी बात मैंने आपको बता दी है। दूसरा, ये जो स्पेस में भेजते रहते हैं ना, वो जो इसरो है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन या अंतरिक्ष कॉरपोरेशन लिमिटेड जो है, या न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड है, तो ये जो ट्रांसपोर्टेशन की सर्विस देते हैं स्पेस के लिए, तो वहाँ पर भी जीएसटी नहीं लगाया जाएगा वैसे करके। ठीक, आगे बोलते हैं जो जीटीए की सर्विस है अगर दी जाती है वो किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन को, तो भी एग्जम्पशन दे दी जाएगी। और जीटीए की सर्विस, देखिए जीटीए वैसे नॉर्मली टैक्सेबल है, लेकिन अगर जीटीए की जो सर्विस है स्पेसिफाइड गुड्स के संबंध में है तो एग्जेम्प्ट है, अगर अनरजिस्टर्ड पर्सन को दी जा रही है तो भी एग्जेम्प्ट है। और अगर वो दी जा रही है एक ऐसे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट को जो सिर्फ टीडीएस डिडक्टर के रूप में ही रजिस्टर्ड है, मतलब उसके पास सिर्फ सिंगल रजिस्ट्रेशन है, मतलब उसके पास टैक्स पेयर वाला रजिस्ट्रेशन नहीं है, इसको भी एग्जेम्प्ट करके चलेंगे। जैसे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हो गया, पोस्ट ऑफिस के पास ड्यूअल रजिस्ट्रेशन होता है तो वहाँ पर इस पर टैक्स लगवा दिया जाएगा। और हमें पता है कि जीटी पे नॉर्मली लगता है अपना रिवर्स चार्ज, तो जहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ हैं रिवर्स चार्ज पे करने की तो वहाँ तो टैक्सेबल, अदरवाइज उसको एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा वैसे करके। तो सिंगल रजिस्ट्रेशन वाले को दे रही हो, एग्जम्पशन मिल जाएगी, ठीक है जी। तो ये रही हमारी बातें with respect to goods transportation. साथ में नेशनल परमिट के लिए यहाँ था चोरों से मोर मरवाना कि नेशनल परमिट में रेसिपेंट होता है जीटीए और देने वाली होती है सरकार, तो उस पर भी जीएसटी अपना नहीं लगाया जाएगा उसकी फीस पर, जो सोलह सत्रह हज़ार रुपये एनुअली होती है। नेपाल भूटान, मान लीजिए पाकिस्तान से कोई ट्रक सामान लेकर नेपाल भूटान जा रहा है, ऑब्वियस सी बात है इंडिया के थ्रू ही होके जाना पड़ेगा, तो ऐसे में जो इंडियंस हैं वो अपनी सर्विसेज इस कार्गो के रिस्पेक्ट में देते हैं, उन सर्विस पर जीएसटी नहीं आएगा। मोरओवर वहाँ से जो खाली कंटेनर लौट के आ रहे हैं उसके रिस्पेक्ट में भी जो सर्विसेज दी जा रही हैं इंडियंस, उस पर भी जीएसटी अपना नहीं लगाया जाएगा। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। जीपीआरएस के अंदर आता है आपका S social welfare, old age home की सर्विस है, पच्चीस हज़ार, पच्चीस, पच्चीस हज़ार तक की अगर हम बात करके चल रहे हैं, per members per month, no GST. Fair price shop, सरकारी कोटा की दुकान, उसमें जो सरकारी राशन का जो डीलर होता है साठ पैसे कमीशन मिलता है पर केजी पर, उस साठ पैसे पर जीएसटी नहीं आएगा। जो आपके ये एनपीओज बने हुए हैं बहुत सारे, जिनका ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट कमाना नहीं होता है, एन अनइनकॉर्पोरेटेड बॉडी और नॉट प्रॉफिट एंटिटी जो यहाँ पर होती है उसके बारे में बात कर रहे हैं मालिक। तो अगर वो एज ए ट्रेड यूनियन काम कर रही है अपने ही मेंबर्स के लिए, तो कंसिडरेशन पर जीएसटी नहीं आएगा जो कंट्रीब्यूशन के रूप में आ रहा है। हरिबोल जो कमेटी है यहाँ पर आकर आपकी, जो मैंने एग्जांपल दिया था, जो कि रिलीजियस सेरेमनीज कंडक्ट करती रहती है, उसके लिए अपने मेंबर्स जो कंट्रीब्यूशन आएगा उस पर भी जीएसटी नहीं है। जो हाउसिंग सोसाइटी है सात हज़ार पाँच सौ पर मेंबर पर मंथ ले रही है, उस पर भी जीएसटी नहीं है। ज़्यादा होगा तो पूरे पर टैक्स आ जाएगा। जो मेंबर की काउंटिंग की जानी है वो पर फ्लैट के हिसाब से की जानी है। मेरे पास दस फ्लैट हैं तो मैं दस मेंबर के तौर पे यहाँ पर काउंट किया जाऊंगा वैसे करके, ठीक। तो आगे जो बाकी छोटे मोटे एनपीओज होते हैं, जैसे कि प्रमोशन ऑफ ट्रेड के लिए हो गया, commerce, industry, agriculture, art, science वगैरह के लिए हो गया, उसका अगर वन थाउजेंड पर ईयर तक का है, no question of GST. Banking की बात करते हैं, RBI services now taxable, market interest और फॉरेक्स की interest on loan advance deposit जो होगा अपना ये एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा, लेकिन क्रेडिट कार्ड के जो चार्जेस हैं वो अपने रिमेन टैक्सेबल। उसके बाद में यहाँ बोलता है साहिब कि <clears throat> फॉरेक्स के रिस्पेक्ट में जो आपस में हो रहा है ना, sale purchase of foreign currency bank और ऑथराइज्ड डीलर के बीच में इंटरनली जो चल रहा है खेल, उस पर जीएसटी नहीं आएगा। पब्लिक के साथ डील करेंगे जीएसटी लगवा दिया जाएगा वैसे करके, ठीक है जी।
एंड उसके बाद जनधन योजना में जो खाते खुले हुए हैं उन खातों पर जो बैंक चार्ज जाते हैं उन बैंक चार्जेस पर जीएसटी नहीं आएगा। कार्ड प्रोसेसिंग, अगर ट्रांजैक्शन आपने करी है, कुछ खरीदा फरोख्त किया है, कार्ड से पेमेंट कर रहे हैं 2000 तक की, उन 2000 तक की पेमेंट पर लगभग 2% के हिसाब से जो बैंक चार्ज बनता है सिर्फ 40 रुपीज़, उस पर जीएसटी नहीं आएगा। बट ट्रांजैक्शन 2000 से ऊपर की हुई, रिच आदमी बन गए आप, 3000 की ट्रांजैक्शन कर दी, बैंक चार्ज बनेगा 60 रुपये, ना 60 रुपये के ऊपर जीएसटी आ जाएगा। उसके बाद आगे आती है एजेंसी सर्विसेज, बिजनेस फैसिलिटेटर की सर्विसेज की हम लोग बात करके चलते हैं यहाँ पर। तो वो सर्विसेज दी जाती है एक रूरल एरिया वाले जो बैंक ब्रांच वगैरह होती हैं उनको दी जाती है, तो नो क्वेश्चन ऑफ जीएसटी। और बिजनेस फैसिलिटेटर या बिजनेस करस्पॉन्डेंट एक इंश्योरेंस सेक्टर में, बैंकिंग सेक्टर हो या इंश्योरेंस सेक्टर हो, उसमें जो दी जा रही है नो क्वेश्चन ऑफ जीएसटी। दूसरा जो इंटरमीडिएरी होता है, जो बैंकिंग सेक्टर में ये बीएफ या बीसी जो अपॉइंट किए इनके लिए एक प्लेसमेंट एजेंसी का काम करता है, वहां पर भी जीएसटी की बात नहीं करी जाती है। सर्विस दी जाती है इंटरमीडिएरी फाइनेंशियल सर्विस के रिस्पेक्ट में, एसईजेड में लोकेट होकर वहां पर भी जीएसटी की बात नहीं करी जाती है। अब आ गया था बीआईबी के अंदर आई आ जाता है। आई में एन्यूटी, जो, जो एनपीएस के तहत एन्यूटी कंट्रीब्यूशन दिया जाता है, नो क्वेश्चन ऑफ जीएसटी। मैंने बताया था कि छोटे बच्चे 1 करोड़ इकट्ठा दे दिया, फिर लेटर ऑन छोटा छोटा अमाउंट आता रहेगा, उस पर जीएसटी नहीं आएगा। ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम के तहत बोला जाता है कि यहाँ पर जो ये ग्रुप इंश्योरेंस बने हुए हैं, इसमें चाहे वो आपका आर्मी का हो, नेवी का हो, एयरफोर्स का हो, कोस्ट गार्ड का हो, सीआरपीएफ का हो, तो मिनिमम सा उसमें प्रीमियम होता है, मैक्सिमम कवर होता है, प्रीमियम पर जीएसटी नहीं आएगा। कुछ गवर्नमेंट बॉडीज़ हैं, रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं, ESIC, employee state insurance corporation, EPFO, CM यानी coal mine, PFO, provident fund organisation, national pension scheme, यहाँ पर भी जीएसटी की बात नहीं करेंगे। इन जो गवर्नमेंट रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं इनकी सर्विस पर जीएसटी नहीं आएगा। जनरल इंश्योरेंस गरीबों के लिए, किसानों के लिए, मजदूरों के लिए अलग-अलग पॉलिसीज निकाली हुई हैं, उन पॉलिसी के प्रीमियम पर जीएसटी नहीं आएगा। जैसे कि हट इंश्योरेंस, जन आरोग्य, प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, निरामय हेल्थ इंश्योरेंस हो गया, बंगला सस्य बीमा योजना एटसेट्रा। लाइफ इंश्योरेंस गरीबों के लिए, किसानों के लिए, मजदूरों के लिए गवर्नमेंट ने लाइफ इंश्योरेंस की ढेरों स्कीम निकाल रखी हैं। नॉमिनल सा प्रीमियम होता है, उस प्रीमियम पर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। जैसे जनश्री बीमा योजना, आम आदमी बीमा योजना, life micro insurance product where maximum cover is up to 2 lakh, जहां पर कि मैक्सिमम कवर आपका 2 लाख तक का बनता है। गलती आपसे यहीं पर होगी, यहाँ पर 2.5 लाख दे रखा होगा और आप उसे एग्जेम्प्ट कर रहे होंगे, नहीं, 2 लाख तक का है तो ही एग्जेम्प्ट है, अदरवाइज एग्जेम्प्ट नहीं है। प्रीमियम पेड बाय गवर्नमेंट, मान लीजिए गवर्नमेंट ने अपने किसी एम्प्लॉय का प्रीमियम पे कर दिया है, तो where इंश्योरेंस की सर्विस लेने वाली खुद सरकार है, वहाँ पर भी जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। और ये जो हमने बात करी है जनरल इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस और गवर्नमेंट वाली, इनके अगर री इंश्योरेंस होंगे तो वहाँ पर भी जीएसटी की बात नहीं होगी। अटल पेंशन पर जीएसटी की बात नहीं होगी और इसी तरह की स्टेट पेंशन जो होंगे वहाँ पर भी अपना जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। बिजनेस रिलेटेड में बात करते हैं, ट्रांसफ़र ऑफ गोइंग कंसर्न है, जो बी आई बी था तो बी का आखिरी बी आ गया, ट्रांसफ़र ऑफ गोइंग कंसर्न। तो ये अपना चालू बिजनेस को अगर बेच दिया जाएगा तो उसे सप्लाई ऑफ सर्विस मानते हैं और उस पर अपना जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। मैं पानी पी लूँ एक मिनट। उस पर भी अपना जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। एंड उसके बाद बोलते हैं सब hiring of motor vehicle, hire नहीं हायरिंग ऑफ मोटर व्हीकल है। तो अगर किसी स्टेट ट्रांसपोर्ट अंडरटेकिंग को आपने अपने कोई बस या मिनी बस जिसकी कैपेसिटी बारह प्लस पैसेंजर है, गलती यहाँ होगी, इसमें आके गलती होगी, वो आपको बोलेगा कि भाई दस की कैपेसिटी थी, नहीं दस वाला टैक्सेबल हो जाएगा, बारह प्लस कैपेसिटी, बारह से ज़्यादा यानी बस या मिनी बस किराए पर दोगे तो जीएसटी लगवा दिया जाएगा, वैसे करके मतलब एग्जेम्प्ट हो जाएगा अपना। उसके बाद में अगर इलेक्ट्रिक बस देते हो किसी लोकल अथॉरिटी वगैरह को बारह प्लस पैसेंजर वाली, उस पर भी जीएसटी नहीं है। आप कोई ट्रक वगैरह देते हो किसी गुड्स ट्रांसपोर्ट एजेंसी को लीज पर, उस पर भी जीएसटी नहीं लगाया जाएगा। अगर आप, आप कोई बस वगैरह लेकर एक ऐसे ट्रांसपोर्टर को देते हो जो अपनी बसेस को स्कूल में लगा रखा है for transportation of student faculty और स्टाफ, तो आपने जिस ट्रांसपोर्टर को बस दी थी उस पर जीएसटी नहीं लगाया जाएगा वैसे करके। टोल चार्जेस जो हैं आपके वो एग्जेम्प्टेड हैं। जो एन्युटी वाली बात थी, एन्युटी के रूप में अगर दिए जाते हैं वो टैक्सेबल हो गए हैं। सिर्फ नॉर्मल जो टोल चार्जेस हैं वही अपने यहाँ पर एग्जेम्प्ट रहेंगे। उसके बाद में आगे बोलते हैं कि जो फास्टैग जिन पर जो कभी-कभी क्या होता है एक्सेस टोल चार्ज आपसे लिया जाता है कि आपके फास्टैग में बैलेंस नहीं, फास्टैग काम नहीं कर रहा है तो डबल अमाउंट लिया जाता है आपसे। ये कभी-कभी आप ओवरलोड लेकर चलते हैं तो आपसे एक्सेस टोल वसूला जाता है। एक्सेस टोल को भी टोल की तरह ही ट्रीट किया जाएगा और वो भी अपना एग्जेम्प्ट ही रहेगा। इनक्यूबेटी, इनकी बेटी नहीं इनक्यूबेटी। अब यहाँ पर जब ऐसे शब्द बोलता था तो पुणे वाले बच्चे बड़े आराम से मेरी तरफ देखकर ताली बजाते थे, बड़े आराम आराम से। मुझे वो याद आती है चीज़ें, मेमोरीज में बहुत ज़्यादा है मेरी में। इन <laughs> <laughs> इनक्यूबेटी, इनक्यूबेटी नहीं, इनक्यूबेटी स्टार्टअप्स जो होते हैं, तो ये एग्जम्पशन स्टार्टअप के लिए है। नंबर एक, एग्जम्पशन तीन साल तक ही काम करेगी, फर्स्ट थ्री ईयर काम करेगी। नंबर दो, एग्जम्पशन की तब सोचना जब प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में टर्नओवर पचास लाख तक लिमिटेड हो। और नंबर तीन, करंट ईयर में आपको ये एग्जम्पशन मिलेगी only up to the turnover of पचास लाख। पूरे एग्जम्पशंस में यहाँ आर या पार की बात नहीं हो रही है। करंट ईयर में एग्जम्पशन अप टू फिफ्टी लाख है। अगर मान लीजिए फिफ्टी टू हो गया तो पचास लाख एग्जेम्प्ट होगा, एक्सेस दो लाख टैक्सेबल होगा। सिर्फ यहीं पर एक्सेस वाली बात है, वरना या तो आर या पार वैसे करके। इनक्यूबेटर यानी कि जो इनक्यूबेटर ने जो मुर्गी की तरह था उसने अगर कुछ भी ऐसा लिया है, कुछ अपनी लाइक, जो चार्ज वगैरह लिए थे इनक्यूबेटी से, तो वो भी अपने यहाँ टैक्सेबल कैटेगरी से मुक्त है, एग्जेम्प्ट कर दिया जाएगा। लीगल सर्विसेज की बात करके चल रहे हैं तो इसमें आपके जो एडवोकेट्स होते हैं, सीनियर हो या जूनियर हो, या फर्म ऑफ एडवोकेट हो या आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल हो, अगर ये सर्विस देते हैं किसी नॉन बिजनेस एंटिटी को जीएसटी नहीं लगेगा, क्योंकि कलेक्शन में इश्यू आ जाएगा, वकील साहब देंगे नहीं, सामने वाला नॉन बिजनेस एंटिटी है, इसलिए एग्जेम्प्टेड। हमें ये देखना होता है, देखिए एक बात ध्यान रखना मेरी, नंबर एक, सरकार क्या क्रम अपनाती है। नंबर एक, सप्लायर से जीएसटी लीजिए, ओके, नहीं पॉसिबल है, रेसिपिएंट से जीएसटी लीजिए आरसीएम लगाकर, पॉसिबल नहीं है तो फिर ये देखो आपको जीएसटी लेने की चाह क्या है, आपको जीएसटी चाहिए या चाहिए ही चाहिए। अगर सिर्फ चाहिए, चाहना ज़्यादा नहीं है तो एग्जेम्प्ट कर दो, अगर कलेक्शन इश्यू है तो थर्ड नंबर पे आ गए तो, और चाहिए ही चाहिए तो फिर कोई भी तिगड़म निकालो, कोई कारस्तानी करो, आपको फिर करना ही पड़ेगा, डिमी फिक्शन वगैरह बनाने पड़ते हैं। खैर, लीगल सर्विस दी जा रही है टू बिजनेस एंटिटीज को दी जा रही है, और बिजनेस एंटिटी में दो आ गई, आपकी गरीब बिजनेस एंटिटी है या फिर आपकी अमीर बिजनेस एंटिटी, डिपेंड करता है। अगर वो गरीब बिजनेस एंटिटी की वहाँ पे हम बात कर रहे हैं तो एग्जेम्प्ट रहेगी, अमीर बिजनेस एंटिटी है तो फिर टैक्स लग जाएगा, वो भी आरसी में लगेगा। गरीब का मतलब जिसका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में टर्नओवर दस बीस चालीस तक लिमिटेड था, और अमीर का मतलब जिसका प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर में टर्नओवर दस बीस चालीस से ऊपर जा रहा है, वैसे करके मालिक वहां पर बोल दिया जाता है। साथ में एक और बात, काले कोट वाले अगर काले कोट वालों को ही सर्विस दें, यानी कि सीनियर, सीनियर देने वाला सीनियर हो और अपने ही लोगों को सर्विस दे रहा है तो इसको टैक्स लगाया जाता है। साहब नोट मार्केट, सीनियर वकील अपने ही सोसाइटी में अपने ही लोगों को सर्विस दे रहा है, काले कोट वालों को, इस पर टैक्स लगाया जाता है। बिजनेस एग्जीबिशन, पुणे वाले बैच में गए थे जूते बेचने के लिए, <laughs> जूते ले लो जूते, डेमोन्स्ट्रेशन बहुत सारे दिए, मतलब बात बात पे डेमोन्स्ट्रेशन था। Service by way, service by an organiser, For example footwear association of India है, और वो मतलब फुटवियर मैन्युफैक्चरर जो थे ना, वो अपनी एसोसिएशन के मेंबर्स को भेजते थे कि जाइए जूते लेकर जाइए और वहाँ विदेशी बाजार में जाकर इनको एग्जिबिट कीजिए और दिखलाइए कि हमारा जूता कितना शानदार है, इसको पहना भी जा सकता है और खाया भी जा सकता है और खिलाया भी जा सकता है, सारे काम कर सकता है ये, तो हथियार भी बना सकते हैं आप जब मर्जी चाहे। तो ऐसे इसको एडवर्टाइज करके आएगा वहाँ पर, तो इसमें जो भी खर्चा पानी आएगा उसको यहाँ पर एग्जेम्प्ट करवा दिया जाएगा। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। अब ये कुछ आईजीएसटी एक्ट के अंदर भी कुछ एक एग्जम्पशंस हैं यहाँ पर आकर, और वो कुछ इस तरह से हैं। पहला आया है इंपोर्ट ऑफ सर्विसेज की एग्जम्पशन। क्या? इंपोर्ट ऑफ सर्विस। तो कौन-कौन सी इंपोर्ट ऑफ सर्विस आपकी एग्जेम्प्टेड है? तो हमने एक शब्द बनाया था गस्टियर। गस्टियर, आप एक काम करेंगे, स्पेलिंग लिखिए जरा, शब्द लिखिए G G U S G U S T I E R, तो इसे गेस्टियर पढ़ा जाता है बेसिकली, गेस्टियर प्रोनाउंसिएशन सही इसका ये है, एक शब्द है जैसे होता है ना बॉडी में किसी गैस्ट्रिक बॉडी होती है, ये वर्ड उस तरह से है, गैस्ट्रिक बॉडी होती है ना वैसे, ये सही वर्ड है, मतलब ऐसा नहीं कि मैंने कोई फालतू को भी शब्द बना दिया। Guestier, G for government, U for UNI है ना, यूनाइटेड नेशंस एटसेट्रा। और आपका इसमें एक बार देखते हैं, where location of the supplier is outside India, तो वो बाहर है, and location of recipient in India है, तो फिर हम बात करेंगे। पहला है गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हो गया, गवर्नमेंट अथॉरिटी, इंडिविजुअल्स हो गए जो पर्सनल यूज के लिए सर्विस ले रहे हैं, रिकॉग्नाइज्ड चैरिटेबल ट्रस्ट हो गए, आरबीआई हो गया जो फॉरेक्स संबंधित सर्विस ले रहा है, एम्बेसी हो गई यानी कि यूआईएन होल्डर जो है अपने, यूनाइटेड स्टेट्स वगैरह अपने यहाँ पर आ जाते हैं मालिक, और जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन है वो यहाँ पर आ जाता है। तो जी फॉर गवर्नमेंट हो गया, you for United Nations अपने हो गए, एस फॉर एस जेड हो गया, और <clears throat> इसमें अपना जो ये है क्या बोलते हैं, टी आई ई आर से क्या बना सर, टी से हो गया, टी से आया ट्रस्ट हो गया जी अपना ये, और आई से हो गया इंडिविजुअल फॉर पर्सनल यूज, और सर ई से हो गया एम्बेसी, और आर से हो गया आरबीआई। तो गेस्टियर, गेस्टियर, गेस्टियर के लिए सर्विस इंपोर्ट जो हुई है वो आपके यहाँ पर एग्जेम्प्ट करा दी जाती हैं। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे। आगे कुछ और भी यहाँ पर कहा जाता है, और उसमें ये बोलते हैं कि ये बात हमारे पहले हो चुकी है टूरिस्ट वाली, यहाँ पर रिपीटेड बात है वो। एंड उसके बाद एक और बात है कि अगर सप्लाई एंटिटी से एंटिटी को करी जा रही हो, एंटिटी से एंटिटी को करी जा रही हो, तो उसमें जो इंडियन इंटरमीडियरी होता है उसको मिलने वाले कमीशन पर भी जीएसटी नहीं लगाया जाता है, ऐसे करके मालिक बोल दिया जाता है।
कॉस्ट पेट्रोलियम, प्रॉफिट पेट्रोलियम, इस पूरे गेम के अंदर कहीं भी जीएसटी की बात नहीं हुई थी। मैंने डिटेल में अच्छे से आपको ये पूरी बात बतलाई थी। जॉइंट वेंचर, जॉइंट वेंचर में जो पार्टनर्स होते हैं वो जो कैपिटल कंट्रीब्यूट करते हैं वो कैश कॉल्स होती हैं, उस पर जीएसटी नहीं आएगा। दूसरा, जॉइंट वेंचर अपने ही मेंबर्स को सर्विसेज वगैरह देता है या मेंबर्स को देते हैं, फॉर ए कंसीडरेशन है, तो भी इनको डीम्ड सेपरेट कहते हुए इन पर जीएसटी लगाया जाएगा। प्रेम से बोलेंगे राधे राधे, ठीक राधे। एंड, uh, तो इस तरह उसके बाद डीसीए का सर्कुलर यहाँ दे रखा है, इसे आप एक बार खुद से देखिएगा, एक सर्कुलर छोटा सा, तो वैसे करके है। तो इसमें आपकी जो बातें हैं तो यहाँ पर आकर कंप्लीट हो जाती हैं। और इस चैप्टर के लिए मेरा टारगेट एक घंटे का था, पर मैंने टाइम को टारगेट नहीं किया था। और मज़े की बात यह कि 59 मिनट्स मेरी घड़ी में इस समय हो रहा है, इसका ड्यूरेशन हो रहा है। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये विद इन आवर आपका कंप्लीट हो गया है। राधा रानी की कृपा आपके ऊपर यूँ ही बनी रहे, यूँ ही हँसते खेलते मुस्कुराते आप रहें। अगले चैप्टर में आपसे मैं फिर मिलूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका सुनने के लिए, थैंक यू सो मच। अब जीएसटी जेब में होगा, कितना मजा आएगा ना यार। कोई सा भी चैप्टर रिकॉल करना है, फट से मोबाइल निकालो, कान में लीड लगाओ, बात खत्म। जब तक दोस्त पाँच दस मिनट में आएगा तब तक आपका एक चैप्टर रिवाइज हो चुका होगा। खड़े खड़े आप रिवाइज कर लेंगे, खड़े खड़े। आप अपने ऑफिस से बाहर निकल के छोले कुलचे खा रहे हो या फिर रबड़ी फलूदा खा रहे हो या चाय पी रहे हो, कान में लीड लगी होगी, आपका चैप्टर रिवीजन चल रहा होगा। जय जय श्री राधे। मिलते हैं आपसे अगले चैप्टर में, तब तक के लिए बाय, टाटा और ढेर सारा आपके लिए हमारा <clears throat> यहाँ से लव यू है। ठीक मालिक, यस सर।